Hello everyone, welcome to our digital library. Today's news headlines are paramedical course के पंद्रह हजार छात्रों को दो साल से है परीक्षा का इंतजार। मेडिकल विश्वविद्यालय डीएमएलटी सहित कई कोर्स की परीक्षाएँ नहीं हुई। मेडिकल विश्वविद्यालय जबलपुर से संबद्ध नर्सिंग कॉलेजों में पढ़ने वाले तीन सत्रों के लगभग एक लाख विद्यार्थियों की परीक्षाएँ कराने का मामला अब तक सुलझ नहीं सका है। वहीं ग्वालियर सहित प्रदेश भर के पैरामेडिकल कॉलेजों में सत्र 2020-21 व 21-22 में diploma in medical laboratory technology DMLT सहित 11 कोर्स में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों की परीक्षाएँ दो साल में भी आयोजित नहीं कराई जा सकी। इससे इन कोर्स में पढ़ने वाले लगभग पंद्रह हजार विद्यार्थियों का भविष्य दांव पर है। ऐसे विद्यार्थियों का कहना है कि डीएमएलटी कोर्स दो साल का है, यदि समय पर परीक्षाएँ होती तो वे आज कहीं नौकरी कर रहे होते, लेकिन मेडिकल विश्वविद्यालय की लापरवाही का खामियाजा उन्हें भुगतान पड़ भुगतना पड़ रहा है। मेडिकल विश्वविद्यालय ने तीन माह पहले पैरामेडिकल कोर्स में सत्र 2020-21 में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों की परीक्षाएँ कराने का शेड्यूल भी जारी किया आ, कर दिया था, लेकिन इसके बाद ऐसे विद्यार्थियों की परीक्षाएँ स्थगित कर दी गई। मेडिकल विश्वविद्यालय प्रशासन का कहना है कि अब कोर्ट के आदेश पर ही परीक्षाएँ आयोजित कराई जा सकेंगी। विद्यार्थियों की इसलिए अटकी हैं परीक्षाएँ। मेडिकल विश्वविद्यालय प्रशासन से मिली जानकारी के अनुसार हाई कोर्ट में एक याचिका पर सुनवाई चल रही है, जिसमें कहा गया है कि मेडिकल विश्वविद्यालय द्वारा नर्सिंग के साथ लगभग 150 पैरामेडिकल कॉलेजों को भूतलक्षी प्रभाव से संबद्धता दी गई है, जबकि ऐसे कॉलेजों ने विद्यार्थियों को प्रवेश संबद्धता जारी होने से पहले दे दिए थे। इसी के चलते हाईकोर्ट ने सत्र 2020-21 की नर्सिंग परीक्षाओं पर रोक लगा दी है। इस सत्र की परीक्षाएँ अटकने के कारण के ही सत्र 2021-22 में पैरामेडिकल कोर्स में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों की परीक्षाएँ नहीं हो पा रही हैं। अब मेडिकल विश्वविद्यालय प्रशासन कह रहा है कि हाईकोर्ट के आदेश के बिना नर्सिंग की तरह पैरामेडिकल कोर्स की परीक्षाएँ भी आयोजित नहीं करा सकते। ग्वालियर पैरामेडिकल कोर्स संचालित करने वाले लगभग एक दर्जन कॉलेज हैं। ऐसे कॉलेजों में लगभग पच्चीस सौ विद्यार्थी पढ़ रहे हैं। साइंस कॉलेज में डीएमएलटी कोर्स संचालित हो रहा है। इस कोर्स के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर अनीश पांडे का कहना है कि कॉलेज में सत्र 2021-22 के विद्यार्थियों ने डीएमएलटी कोर्स में प्रवेश लिया था। ऐसे विद्यार्थी परीक्षा नहीं होने से परेशान हो रहे हैं। इन कोर्स की नहीं हुई परीक्षाएँ, छात्र परेशान। छात्रों के अनुसार DMLT, BPT, master of physiotherapy MPT और master of lab technology M MMLT की परीक्षाएँ जून में कराई जानी थी। इसके साथ ही diploma in Ayurvedic pharmacy, diploma in anaesthesia, diploma in cath lab technician, diploma in blood transfusion, diploma in radiotherapy technician, Diploma in biochemistry, post graduate diploma in perfusion technology, diploma in medical lab technician, bachelor in human nutrition की परीक्षाएँ होनी थी, जो अब तक नहीं कराई जा सकी हैं। पैरामेडिकल कोर्स की परीक्षाएँ कराने के लिए चर्चा करेंगे। डॉक्टर सुनील राठौर, कार्य परिषद सदस्य, मेडिकल विश्वविद्यालय का कहना है कि पैरामेडिकल कोर्स की परीक्षाएँ नहीं होने से विद्यार्थी परेशान हैं। ऐसे विद्यार्थियों की परीक्षा कैसे हो सकेंगी, इसको लेकर मेडिकल विश्वविद्यालय के अफसरों में चर्चा की जाएगी। डॉक्टर पुष्पराज सिंह बघेल, कुल सचिव, मेडिकल विश्वविद्यालय जबलपुर, उनका कहना है कि हाईकोर्ट के फैसले के बाद ही परीक्षाएँ कराई जा सकेंगी। मध्य प्रदेश की हाईकोर्ट की जबलपुर बेंच में पैरामेडिकल कोर्स की परीक्षाओं के संबंध में याचिका लगी हुई है। कोर्ट के फैसले के बाद ही पैरामेडिकल कोर्स के सत्र बीस इक्कीस व इक्कीस बाईस के लगभग पंद्रह हजार विद्यार्थियों की परीक्षाएँ कराई जाएंगी।